हेलो स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ेंगे लेसन नंबर फोर, शब्द भंडार। फर्स्ट आता है पर्यायवाची शब्द। हिंदी शब्द भंडार में बहुत से शब्द ऐसे होते हैं जो वर्तनी एवं उच्चारण में, सुनने में और लिखने में अलग अलग होते हैं, परंतु उनके अर्थ समान होते हैं। उनका जो मीनिंग निकलता है वो एक सा निकलता है, पर लिखने में और सुनने में वो अलग होते हैं। जैसे ये दे रखे हैं फूल फूल का प्रसून, सुमन, कुसुम, पुष्प, इन चारों का मीनिंग ही फूल है। लिखने में सब, सुनने में सब अलग अलग हैं, पर इनका जो अर्थ है वो एक ही अर्थ है। ये कहलाते हैं पर्यायवाची शब्द। नेक्स्ट आते हैं आपके विपरीत विपरीतार्थक विलोम शब्द। विपरीतार्थक शब्द जो होते हैं ये इसके बिल्कुल अपोजिट होते हैं। पर्यायवाची शब्द में क्या होता है, शब्द समान होते हैं, शब्दों का अर्थ जो होता है समान होता है। विलोम शब्द में यह एक दूसरे के उल्टे और उल्टा अर्थ देने वाले शब्द होते हैं। यहाँ अग्रज व अनुज तथा रोना व हंसना शब्द एक दूसरे के विपरीत अर्थ का बोध करा रहे हैं। यह परस्पर विलोम शब्द हैं। रोना, रोने का अपोजिट वर्ड होगा हंसना तथा अग्रज, अग्रज, अग्रज का अपोजिट वर्ड होगा अनुज। अग्रज मीन्स होता है बड़ा, अनुज मीन्स होता है छोटा। नेक्स्ट आता है नेक्स्ट आता है हमारा अनेकार्थिक शब्द। जैसा कि नाम से ही पता लग रहा है अनेकार्थिक यानी कि अनेक। जिस जिन शब्दों के एक से अधिक अर्थ होते हैं उन्हें अनेकार्थक शब्द कहते हैं। जहाँ पर एक शब्द के कई अर्थ होते हैं वहाँ अनेकार्थक शब्द कहलाता है। जैसे जलज, जलज इसके कई सारे वर्ड्स और दे रखे हैं, इनका इनके अलग अलग मीनिंग है। कमल, मछली, शंख, जल, पादप। मीनिंग्स अर्थ सबका एक ही है पर शब्द अलग अलग हैं। एक शब्द के अनेक शब्द हैं, इसीलिए ये अनेकार्थक शब्द कहलाते हैं। नेक्स्ट आता है वाक्यांश के लिए एक शब्द। ऐसे अनेक शब्द होते हैं जिसमें पूरे एक वाक्यांश का अर्थ छिपा होता है। इनके प्रयोग से हम कम शब्दों में अपनी बात कह सकते हैं। ऐसे शब्दों के प्रयोग से भाषा संक्षिप्त और सुंदर बनती है। जैसे यहाँ पर देखिए, जो सब जगह व्याप्त हो, ये पूरा एक वाक्य दे रखा है, जो सब जगह व्याप्त हो, इसका हम एक शब्द में उत्तर दे सकते हैं। क्या होगा इसका उत्तर? सर्वव्यापी। इस एक शब्द में इस पूरे वाक्यांश का उत्तर आ गया, तो ये क्या कहलाते हैं? वाक्यांश कहलाते हैं।